सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। साथियों, shala darpan पोर्टल पर अपनी पर्सनल डिटेल्स कैसे अपडेट करें, आपका जो अपना व्यक्तिगत विवरण है वो किस तरह अपडेट करें। अभी हमारे माध्यमिक शिक्षा के जो डायरेक्टर साहब हैं उन्होंने एक आदेश जारी किया है, उसके अनुसार सभी शिक्षकों को एवं कार्मिकों को shala darpan पोर्टल पर अपनी जो पर्सनल डिटेल्स है उसको अपडेट करना जरूरी है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि हम हमारे स्मार्टफोन में shala darpan पोर्टल पर अपनी स्वयं की जो पर्सनल डिटेल है, हमारा जो व्यक्तिगत विवरण है वो कैसे अपडेट करें। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और सभी शिक्षक साथियों के साथ शेयर करें। देखिए दोस्तों, अभी कल ही माध्यमिक शिक्षा निदेशालय से एक आदेश जारी हुआ है। आदेश क्रमांक है 241, डेट है 22 सितंबर 2020। सारे पीईओ के और सभी संस्था प्रधानों के नाम ये ऑर्डर है। सब्जेक्ट है shala darpan पोर्टल पर ऑनलाइन कार्यग्रहण सुनिश्चित करने तथा स्टाफ कॉर्नर लॉगिन में व्यक्तिगत सूचनाएं अद्यतन करने बाबत। एक तो इस आदेश में जो नए जितने भी लोगों ने ज्वाइन किया है अभी कुछ दिनों में, वो shala darpan पे उनकी ज्वाइनिंग आवश्यक होनी चाहिए। दूसरा जो पर्सनल डिटेल है उसके लिए ये नीचे के पैराग्राफ में लिखा है, मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। सौरभ स्वामी साहब का ऑर्डर है। shala darpan पोर्टल पर स्टाफ कॉर्नर के माध्यम से स्थानांतरण आवेदन टैब के अंतर्गत शिक्षा विभाग में कार्यरत समस्त कार्मिकों से स्वयं तथा पारिवारिक सदस्यों की व्यक्तिगत सूचनाएं अपडेट करवाई जानी है। अतः स्थानांतरण नहीं चाहने वाले कार्मिक भी उक्त व्यक्तिगत सूचनाएं अपडेट किया जाना सुनिश्चित करें, इसे सर्वोच्च प्राथमिकता दें। ये आदेश जारी हुआ है। इसके अनुसार हम shala darpan पोर्टल पर अपनी पर्सनल डिटेल कैसे अपडेट करते हैं, आइए हम जानते हैं।
तो दोस्तों, सबसे पहले हम गूगल पर shala darpan टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद ये खुल गया है, ये स्क्रीन देखिए आप, shala darpan dot N I C dot in. मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद ये shala darpan पोर्टल खुल गया है। इस पोर्टल में नीचे हम सबसे पहले स्टाफ विंडो पे जाएंगे। नीचे की तरफ ये देखिए, ये स्टाफ विंडो है सिटीजन विंडो के नीचे। मैंने स्टाफ विंडो पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, ये मैंने क्लिक किया है। स्टाफ विंडो पे क्लिक करने के बाद ये स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। स्टाफ विंडो ऊपर रेड बैकग्राउंड में लिखा हुआ स्टाफ लॉगिन, दूसरी तरफ लिखा हुआ होम। तो आप स्टाफ लॉगिन पे क्लिक करें। ये मैंने क्लिक किया है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालना है और कैप्चा जो लिखा हुआ वो एंटर करना है और लॉगिन करना है। या आप वही पासवर्ड और यूजर नेम डालें जो आप सीएल लेते समय डालते हैं या अभी आपने टेफ भरने के दौरान डाला है। मैं भी अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल रहा हूँ। यूजर नेम पासवर्ड डालने के बाद मैंने लॉगिन किया है। लॉगिन करने पे ये पेज खुला है, ऊपर लिखा हुआ है इंटीग्रेटेड shala darpan. इसके लेफ्ट साइड में तीन आड़ी लाइनें हैं, आप इस पे क्लिक करें। इस पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। इस पे क्लिक करने के बाद देखिए ये ऑप्शंस खुलते हैं। ऊपर होम, दूसरे नंबर पे अप्लाई लिखा हुआ आ रहा है। अब हम इस अप्लाई पे क्लिक करेंगे। ये मैंने अप्लाई पे क्लिक किया है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शंस खुल रहे हैं, posting, deputation, apply for transfer, leave application, seniority list, apply for teacher award 2020 और स्टाफ ग्रीवेंसेस। अब यहाँ आपको अप्लाई फॉर ट्रांसफर पर क्लिक करना है। आप वापस समझ लें, जो शिक्षक साथी ट्रांसफर के लिए अप्लाई नहीं करना चाहते हैं, नहीं कर रहे हैं, उनको भी पर्सनल डिटेल अपडेट करने के लिए अप्लाई फॉर ट्रांसफर पर क्लिक करना है। मैं क्लिक कर रहा हूं, यानी सभी को अप्लाई फॉर ट्रांसफर पे क्लिक करना है। अप्लाई फॉर ट्रांसफर पे क्लिक करने के बाद फिर ये ऑप्शंस खुले हैं। सबसे पहला है स्टाफ पर्सनल डिटेल्स।
अब हम इस पे क्लिक करेंगे। नीचे ट्रांसफ़र एप्लीकेशन लिखा हुआ, अगर आप ट्रांसफ़र एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना चाहते हैं तो पहले स्टाफ पर्सनल डिटेल पे क्लिक करें, वो सारा अपडेट करें, फिर ट्रांसफ़र एप्लीकेशन पे क्लिक करके अपना ट्रांसफ़र एप्लीकेशन फॉर्म भरें। हम स्टाफ पर्सनल डिटेल अपडेट करना चाहते हैं तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है, ये मैंने क्लिक कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, क्लिक करने के बाद चूंकि मैंने अपडेट कर रखा है तो मेरा ये डिटेल इसमें आ रही है। सबसे ऊपर आएगा परिवार के सदस्य का नाम, कर्मचारी से संबंध, लिंग, व्यवसाय, वैवाहिक स्थिति, जन्मतिथि, यदि दिव्यांग है तो उसके बारे में किस प्रकार की दिव्यांगता है, दिव्यांगता का कितना प्रतिशत है, मेडिकल बोर्ड का जो प्रमाण पत्र है उसके अनुसार लिखना है, और जो मेडिकल बोर्ड है उसके द्वारा प्रमाण पत्र जारी करने की तारीख भी यहाँ लिखनी है। मान लो आपके परिवार का कोई सदस्य, इसमें आपके माता-पिता अगर आपके साथ रहते हैं तो वो आएंगे, आप पति पत्नी, आपके बच्चे और उनकी डिटेल, अगर कोई असाध्य बीमारी से पीड़ित हैं तो उसकी डिटेल भी आएगी। फिर इधर लिखा हुआ आएगा एड न्यू। मैंने चूंकि सबमिट कर रखा है, अपडेट कर रखा है तो डिलीट लिखा हुआ आया है। यहाँ आपके एड न्यू लिखा हुआ आएगा, ये एड न्यू पे क्लिक करें, फिर परिवार के दूसरे मेंबर की सारी डिटेल अपडेट करें, फिर एड न्यू पे करें, तीसरे की करें, इस तरह आप डिटेल करते जाएं। करने के बाद फिर दूसरा ऑप्शन आएगा कार्मिक का स्थायी निवास का पता, और इसके बाद नीचे कार्मिक के वर्तमान निवास का पता, विधानसभा लोकसभा क्षेत्र, और फिर आएगा फाइनल सबमिट। तो दोस्तों, तो नीचे फाइनल सबमिट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, आपका जो व्यक्तिगत विवरण है, आपकी पर्सनल डिटेल है, वो shala darpan पोर्टल पे अपडेट हो जाएगी। तो ये सारा प्रोसेस मैंने आपको बताया है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो दूसरे शिक्षक साथियों के साथ भी इसे शेयर करें, और आप अगर अब ट्रांसफ़र के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप ट्रांसफ़र के लिए आवेदन करें। ऊपर लिखा हुआ है अप्लाई फॉर ट्रांसफ़र, वहां से आप आवेदन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।